Junior Engineer एसएससी की अगर आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो आइदर सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल से, और अगर आप एससी और एसटी सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हो तो आपको जो सर्टिफिकेट है वो इस फॉर्मेट पे बनवाना होगा। और इसके रिगार्डिंग जो भी एससी और एसटी के रिगार्डिंग जो जानकारी है वो इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। So watch this video till end. देखो, आपको सर्टिफिकेट जो है वो फर्स्ट अगस्त 2024 से पहले बनवाना पड़ेगा, तभी जो है वो आपको Reservation का बेनिफिट मिलेगा। थोड़ी सी बात करते हैं Reservation की, तो देखो इसके लिए जो है वो आपको एज क्राइटेरिया, एज रिलैक्सेशन भी मिलता है SC ST के Candidates को, और उसके लिए भी आपको जो है वो एक वैलिड एससी या फिर एसटी कैटेगरी, जिस भी रेस्पेक्टिव कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ता है। अब देखो यहाँ पे बात करते हैं तो देखो यहाँ पे आप जो है वो नीचे आओगे तो देख आ, मिलेगा कि आपका जो सर्टिफिकेट है the crucial date for the claim of SC और एसटी, OBC, EWS इन सभी के लिए फर्स्ट अप्रैल फर्स्ट अगस्त 2024 से पहले आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी जो है आपको Reservation की बेनिफिट मिलेगी। अब यहाँ पे आप देखो कि जो इसका फॉर्मेट है, एक पेज का फॉर्मेट होता है, लेकिन यहाँ पे एसएससी वालों ने दो पेज की फॉर्मेट कर दी है, लेकिन ऑफिस में यूजुअली आप जो है वो इसे अप्लाई करोगे तो एक पेज का ही सर्टिफिकेट मिलके आ जाएगा। अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है तो उसके रिगार्डिंग मैंने एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से जो है वो इस वीडियो को आप उस वीडियो को देख के समझ सकते हो कि आपको सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है और भी तमाम जानकारी। अब देखो इसके बारे में जो है वो मैं चर्चा करूँगा, लेकिन आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूँ कि अगर आप स्टूडेंट हो और पढ़ाई कर रहे हो तो आप Acharya Prashant के वीडियोज़ देख सकते हो, जो कि आपके लिए काफ़ी जो है वो मोटिवेशनल होंगे। और अगर आप लाइफ में अच्छा करना चाहते हो या फिर आपको कोई डायलेमा है, कंफ्यूजन है, तो आप इनसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। तो आप एक बार यूट्यूब पे सर्च करना Acharya Prashant for Students, और आपकी जो है वो कुछ कैरियर रिलेटेड या लाइफ रिलेटेड प्रॉब्लम्स का भी सॉल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। सो आप इन्हें भी एक बार जो है वो वीडियोज़ को ज़रूर सुनना। अब आते हैं हमारे बैक टू the point. यहाँ पे देखो कि आप जो है वो सर्टिफिकेट है वो यूजुअली EWS और OBC के लिए वैलिड होता है कि कब से पहले आपका सर्टिफिकेट बनना होना चाहिए या कब के बाद का होना चाहिए। लेकिन एससी और एसटी की बात करें तो कब तक का तो होना चाहिए ये तो ठीक रहता है, लेकिन कब बना होना चाहिए ये ज़रूरी नहीं होता है। इसको मैं और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं कि बिफोर वाला डेट तो मेंशन होता है, लेकिन आफ्टर का डेट मेंशन नहीं होता है। जैसे ये इशूड आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2024 मैंने लिखा है, तो ये EWS के लिए वैलिड है, लेकिन OBC के लिए भी वैलिड है, लेकिन ये एससी और एसटी के लिए वैलिड नहीं है। मीन्स आपका सर्टिफिकेट अगर 2-3 साल पुराना भी है तो वो चलेगा। तो आप बोलोगे कि मेरे पास क्या 10 साल पुराना सर्टिफिकेट क्या वो वैलिड है? उसके लिए आपको जो है ये वाला फॉर्मेट देखना होगा। ये वाला फॉर्मेट देख लो, अगर इस फॉर्मेट से आपका सर्टिफिकेट मैच कर रहा है तो आपका सर्ट, आपका जो सर्टिफिकेट है वो 100% वैलिड है और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आपका सर्टिफिकेट बहुत पुराना है और इस फॉर्मेट से मैच नहीं कर रहा है, इन that case आपको एक न्यू सर्टिफिकेट बनवाना होगा।
ताकि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इसका आपको ध्यान रखना है। और जो क्रूशियल डेट है दिया गया हुआ फर्स्ट अगस्त 2024, उससे पहले आपको सर्टिफिकेट बनवा लेनी है। अगर आप फर्स्ट अगस्त 2024 के पहले सर्टिफिकेट नहीं बनवाते हो तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको नौकरी से हाथ धोनी पड़ सकती है। तो ऐसा रिस्क मत लेना। अगर बहुत पुराना सर्टिफिकेट है तो आप एक नया सर्टिफिकेट बनवा लो, और अगर आपके पास पहले से सर्टिफिकेट है तो उसका फॉर्मेट आप देख देख लेना एक बार मैच कर रहा है तो वेल एंड गुड, आपको नया सर्टिफिकेट बनवाने की जरूरत नहीं है। यूजुअली जो है वो एससी और एसटी कैंडिडेट्स को जो है वो एक ही बार सर्टिफिकेट बना लेते हैं तो वो पाँच पाँच सात साल तक जो है वो चलते रहता है। ओके, सो I hope कि आपको जो है वो ये जानकारी दे दी मैंने। लेकिन अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है तो उसके रिगार्डिंग भी मैंने एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और अगर फिर भी अगर कोई आपको स्पेसिफिक क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी क्वेरी पूछ सकते हो। एसएससी की जेई की अगर टेस्ट सीरीज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत enough number of test series आपको देखने को मिलते हैं। आइदर आप मैकेनिकल से हो, इलेक्ट्रिकल से हो या फिर सिविल से हो। यहाँ पे आप देखो कि मैकेनिकल के लिए जो है वो अराउंड 726 टेस्ट सीरीज देखने को मिल रही है। अगर इलेक्ट्रिकल के लिए देखोगे तो 698 और सिविल की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे 790 टेस्ट देखने को मिल रही है, जिसमें जो है वो 61 रिवीजन है और 84 चैप्टर वाइज टेस्ट है and other test P Y Q ये सब कुछ आपको देखने को मिल रहा है। अगर सिविल की यहाँ पे बात करें तो देखो यहाँ पे आप जैसे ही जाओगे तो टोटल टेस्ट सीरीज में आप देखो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल रहा है। और साथ ही जो है वो आपको चैप्टर वाइज भी टेस्ट रहती है। ओके, तो आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन इसको यहाँ पे अभी देखो आपके अनलॉक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं आपको लिंक दे दूंगा जिससे जो है वो आप एक दो टेस्ट फ्री में दे पाओगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आपको साइन अप करना है और फिर आपका काम हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसका फुल टेस्ट जो है वो अगर लेना चाहते हो, जिसमें जो है वो देखो आपके पास ये सब कुछ रहेगा, तो उसके लिए आपको इसका पास प्रो परचेज करना पड़ेगा। तो पास प्रो की जो प्राइसिंग है उसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखो इसकी प्राइसिंग जो है वो फ्लक्चुएट करते रहती है, लेकिन अभी जो इसकी प्राइसिंग है जैसे टू इयर्स की प्राइसिंग आपको फाइव नाइन्टी नाइन दिखाई दे रही है और वन ईयर की थ्री नाइन्टी नाइन। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ J B Y Y one six. ये वाला जो कूपन कोड आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो ये वाला कूपन कोड को आप अप्लाई कर देना और उसके बाद जो है वो आप आइदर वन ईयर के लिए भी ले सकते हो या फिर टू ईयर के लिए। और इसकी बाद जो है वो एक और मैं खासियत बता दूं कि अगर आप एक बार पास परचेज करते हो तो जितनी भी इंजीनियरिंग की एग्जामिनेशन होती है, जैसे देखो यहाँ पे जो जो भी एग्जामिनेशन आपको दिखाई दे रही है ना, ये R R B technician, S S C J E, okay, F CAT या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड, तो जितनी भी एग्जामिनेशन होती है और सिर्फ इंजीनियरिंग की ही नहीं, S S C, banking, teaching, जितनी भी एग्जामिनेशंस होती है तो वो सारी जो है वो एक्टिवेट हो जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा अगर आप इसका पास परचेज पास प्रो को परचेज कर लेते हो, जिसमें जो है वो आपको means more than two hundred plus examinations का बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। तो ये जो है वो टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो राइट फ्रॉम the scratch.